नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि घर बैठे मोबाइल से आप इजीली loan kaise le सकते हैं। कई बार हमें क्या होता है, loan की बहुत ही ज़रूरत पड़ जाती है और हमें loan नहीं मिल पाता है, तब आप उस सिचुएशन में मोबाइल के ज़रिए घर बैठे loan प्राप्त कर सकते हैं। चाहे वो personal loan हो, होम loan हो, एजुकेशन loan हो, प्रॉपर्टी loan हो या किसी भी प्रकार का loan हो, आप घर बैठे अपने मोबाइल के जरिए ले सकते हैं। कैसे लेना है आज के इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस के साथ आपको स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाला हूं। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा नाम जान लीजिए, मैं हूं Mukesh, आप सभी दोस्तों का अपने YouTube channel technical world MJ channel पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और साथ में नोटिफिकेशन का बेल दबाना ना भूलें, ताकि ऐसी हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं घर बैठे loan लेना तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा, ताकि आप भी सीख सकें कि घर बैठे कैसे loan लिया जा सकता है। सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद दोस्तों यहाँ पर लिखना है आपको HDFC loan। जैसे ही आ, आप ये सर्च करेंगे डालकर, यहाँ पर जैसे ही सर्च करेंगे ये फर्स्ट वाला लिंक आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं loan assistant quick bank loans, आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने डाउनलोड कर लिया है और डाउनलोड हो जाने के बाद आपको सिंपली सही से इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर लेना है। दोस्तों, जैसे ही आप ओपन करेंगे यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पर आपको लॉगिन के लिए बोला जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। और अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपको डी रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक कर देना, क्योंकि मैंने पहले किया हुआ है इसलिए बता रहा है ऐसे। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ दोबारा। ओपन करेंगे, अगर लॉगिन नहीं हुआ है तो आपको अपना मोबाइल, ये देखिए यहाँ पर आ गया है, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नज़र आएगा और कंटिन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल लेना है टेन डिजिट का। तो चलिए हम मोबाइल नंबर अपना एंटर कर लेते हैं।
मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर ब्लू टिक पे क्लिक कर देना है और नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद एग्री के ऊपर क्लिक कर देना है, सबमिट कर देना है, सॉरी। जैसे आप सबमिट करेंगे यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा और यहाँ पर ओटीपी के लिए बोला जाएगा, तो आपको कंफर्म कर लेना है। जैसे दोस्तों आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा जो कि आपको यहाँ पर डालना होगा। तो चलिए हमारा ओटीपी आ चुका है, हम यहाँ से ऑटो फिल करके यहाँ भर देते हैं। उसके बाद आपको ऐप पासवर्ड बनाना होगा जो कि सिक्स डिजिट का होगा। आप सिक्स डिजिट में कोई भी पासवर्ड लगा सकते हैं। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आ चुका है loan and cars smart talk interesting rates, मतलब कि जो कि ब्याज लगेगा उसका price, track your loan, manage your finance, your apps. तो हमको loan के बारे में पता करना है, तो आपको फर्स्ट वाले लिंक के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं loan and cards, personal loan, home loan, car loan, two wheeler loan, gold loan, business loan, loan against property, working capital loan, loan against securities. तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। मान के चलिए मुझे personal loan लेना है, आपको पर्सनल के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर अगर आप कॉल अरेंज करना चाहते हैं तो आप कॉल अरेंज भी करवा सकते हैं। यहाँ पर कॉल की बैक के नीचे लिखेंगे, यहाँ पर अपना नाम, लास्ट नाम और सिलेक्ट loan प्रोडक्ट, कौन से प्रोडक्ट के लिए आप loan ले रहे हैं, कौन से राज्य से हैं, कौन से सिटी से हैं, और सबमिट कर देंगे। उसके बाद आपको एच डी एफ सी की बैंक की तरफ से आपको कॉल भी आ जाएगी। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अप्लाई करने के बाद माई एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, आप सैलरीड हैं या सेल्फ हैं। मान के चलिए मैं सेल्फ हूँ, सेल्फ पे क्लिक करने के बाद ओके कर देना है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आपसे दो प्रूफ मांगे जा रहे हैं, फिजिकली देना चाहते हैं या आधार ई के वाई सी। मान के चलिए मेरे को फिजिकली देना है और प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं फिर प्रोसीड का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देना है।
और यहाँ पर आपने डिटेल्स मेंशन कर देनी है, नाम, date of birth, address, state, ये सारा आपको भरने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इसे जल्दी फिल कर लेते हैं। सारा कुछ फिल करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपसे आपका पैन कार्ड का नंबर और यहाँ पर मैरिड हो अनमैरिड हो ये डालना है। आप हिंदू हो जो भी है कास्ट आपको यहाँ पर मेंशन करनी है। चलिए जल्दी भर लेते हैं। सारी डिटेल भरने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर सारी चीज़ें का ब्यौरा देना है और उसके बाद आपको कंपनी जो है संपर्क करेगी और आपसे पूछा जाएगा, जो जो पूछा जाएगा आपको बताना पड़ेगा। फिलहाल इसे हम भर लेते हैं फटाफट। सभी डिटेल भरने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। एक सेकेंड, और कंटिन्यू कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे दोस्तों, एक सेकेंड, यहाँ पर अमाउंट आपको अपने हिसाब से डाल लेनी है और कंटिन्यू कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं loan किस पर्पस पे आप लेना चाहते हैं। यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो आप पर्सनल यूज़ के लिए लेना चाहते हैं, यहाँ पर लिख देंगे। आपको अमाउंट कितना चाहिए वो डाल देना है। मान के चलिए मेरे को पंद्रह, एक सेकेंड, अस्सी हज़ार चाहिए मान के चलिए। और आप कितने मंथ में वापस करना चाहते हैं, मैं बारह मंथ में वापस करना चाहता हूँ सब मान के चलिए। आपको रेफरेंस में कोई भी अपने फ्रेंड का नाम दे देना है और उसका मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद ये आपसे पूछ रहा है आपका अकाउंट HDFC bank में है, यस या नो, तो आप नो पे क्लिक कर देंगे, अगर है तो यस पे क्लिक करके कंटिन्यू कर देंगे। जैसे दोस्तों आप इस पे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी डिटेल एप्लीकेशन की आ चुकी है। आपका एप्लीकेशन ये रहा, loan अमाउंट अस्सी हज़ार, ये आप इतने साल में वापस करेंगे। आपका इंटरेस्ट तेरह पॉइंट पचहत्तर पर एनम, मतलब क्या साल का लगेगा। ई एम आई आपकी सात हज़ार एक सौ चौहत्तर रुपये बनेगी। loan प्रोसेसिंग फ़ीस तेईस सौ साठ रुपये। यहाँ पर सारी चीज़ें मेंशन की गई हैं।
और उसके बाद अगर आप कंफर्म करना चाहते हैं तो कंफर्म पे क्लिक कर देंगे, अदरवाइज़ नो पे क्लिक कर देंगे। मुझे नहीं चाहिए था, मैं तो आपको बताने के लिए मैंने अप्लाई किया हुआ था। तो इस तरह से आप भी घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई करके loan प्राप्त कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप लोग सीख गए होंगे कि कैसे घर बैठे loan लिया जा सकता है।
ये वीडियो आपको कैसी लगी जरूर हमें कमेंट करके बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं या पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और साथ में नोटिफिकेशन का बेल दबाना ना भूलें, ऐसी हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।